हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है 30 दिसंबर और 30 दिसंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनने वाले हैं सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेगा उन्हें भी हम देखने वाले हैं। लास्ट क्लास में जो क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सी पाचक एंजाइम नहीं है, तो मानव तंत्र में जो नहीं पाई जाने वाली पाचक एंजाइम है वो है दोस्तों गैस्ट्रिन। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो ट्रिप्सिन, टायलिन और पेप्सिन है यह एक पाचक एंजाइम है जिनका स्राव क्रमशः अग्नाशय, लार ग्रंथि तथा आमाशय द्वारा किया जाता है। ये जो एक ट्रिप्सिन है यह दोस्तों एक पेप्टाइडेज है जो पेप्टाइड्स को तोड़ने का काम करता है। यहीं पे हम बात करें दोस्तों टायलिन की जो कि लार में पाया जाता है। यहीं पे हम दोस्तों बात करें गैस्ट्रिन की तो यह एक हार्मोन है। याद है आपको, याद रखना है आपको कि ये जो गैस्ट्रिन है यह क्या है दोस्तों, एक हार्मोन है। और अब दोस्तों बात करते हैं जो लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की। तो रिवीजन का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे देश का नया उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो यह, तो यह बनाया गया है दोस्तों विक्रम मिस्री को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन के पहले गैर यूरोपीय अध्यक्ष कौन बने हैं? यह बन गए हैं मोहम्मद बिन सुलेयम। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों की स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में निम्न में से किस राज्य को लगातार चौथी बार प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो यह प्राप्त हुआ है दोस्तों केरल राज्य को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी पुरुषों की रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? तो इस रैंकिंग में दोस्तों भारत का जो स्थान है वो तीसरा है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस मेट्रो रेल परियोजना का शुभारंभ किया है? तो ये किया है दोस्तों कानपुर मेट्रो रेल परियोजना का। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन था कि हॉकी इंडिया जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 किस राज्य की टीम ने जीता है? तो यह जीता दोस्तों उत्तर प्रदेश राज्य की टीम ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन था दोस्तों कि नासा का साइके मिशन कब लॉन्च किया जाएगा? तो इसे लॉन्च किया जाएगा अगस्त 2022 में। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में आरबीएल बैंक बोर्ड के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? यह बन गए दोस्तों राजीव आहूजा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और रिवीजन का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों कि विश्व संगीत तानसेन उत्सव का जो आयोजन है वो कहाँ पर हुआ है? इसका आयोजन किया गया है मध्य प्रदेश राज्य में। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड।
और अब दोस्तों बात करते हैं 30 दिसंबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनते हैं उनकी। और अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें, शेयर भी करें दोस्तों। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। तो आज का पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए कि हाल ही में किसे global environment and climate action citizen award से सम्मानित किया है? तो यह सम्मानित किया है दोस्तों विरल देसाई जी को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है विरल देसाई, जिन्हें हाल ही में global environment and climate action citizen award से सम्मानित किया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो विरल देसाई है यह सूरत के प्रसिद्ध उद्योगपति है, जिन्होंने पर्यावरण के प्रति अपने प्रेम के कारण विरल देसाई को ग्रीन मैन के नाम से भी जाना जाता है। तो याद रखना दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू विरल देसाई। यह एक पर्यावरण पुरस्कार है दोस्तों जिसे Harvard Medical School Center for Health and Global Environment द्वारा स्थापित किया गया है। और इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ छियानवे में वैश्विक पर्यावरण परिवर्तन के कारण मानव स्वास्थ्य परिणामों की समझ को बढ़ावा देने के लिए की गई थी। तो आपको याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू कि हाल ही में किसे global environment and climate action citizen award से सम्मानित किया है? तो विरल देसाई जी को। यहाँ पे करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन टू। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों की यूएनएससी की आतंकवाद विरोधी समिति 2022 की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? तो इसकी अध्यक्षता करने वाला है हमारा देश भारत। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत जनवरी 2022 में 10 वर्षों के लंबे समय के बाद आतंक विरोधी समिति का अध्यक्षता करेगा। भारत ने दोस्तों आखिरी बार 2012 में इस समिति की अध्यक्षता की थी। तो याद रखना आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन टू भारत। आतंकवाद विरोधी समिति भारत के लिए एक अधिक महत्व है, क्योंकि दोस्तों भारत वैश्विक मंच पर आतंकवाद से लड़ने के लिए उचित उपाय करता रहा है। तो याद रखना आपको यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन टू भारत। यहाँ पे हम दोस्तों बात करें हमारे देश भारत की, जिसकी राजधानी है नई दिल्ली, और वर्तमान में हमारे देश के जो राष्ट्रपति है वो है दोस्तों रामनाथ कोविंद जी। प्रधानमंत्री की बात करें तो ये है दोस्तों नरेंद्र मोदी जी। और यहीं पे हम दोस्तों बात करें लोकसभा के स्पीकर की तो ये कौन है? ये है ओम बिरला। साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा के जो सभापति है वो कौन है? तो यह एम वेंकैया नायडू जी है। ये आपको याद रखना है। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि इनमारसेट सिक्स एफ वन संचार उपग्रह को किस देश ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो इनमारसेट सिक्स एफ वन संचार उपग्रह है इसे लॉन्च किया गया है जापान के द्वारा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर। तो जापान ने तेनगासीमा स्पेस सेंटर से Mitsubishi Heavy Industries H I I A two zero four rocket के माध्यम से संचार उपग्रह इनमारसेट को लॉन्च किया है? तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों ऑप्शन फोर जापान। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं जापान की, तो मैप में आप देख सकते हो दोस्तों ये है जापान जो कि एशिया महाद्वीप में स्थित है। जापान की राजधानी की बात करें तो ये है दोस्तों टोक्यो। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि जापान की जो मुद्रा है वो जापानी येन है और जापान के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री है वो कौन है दोस्तों, ये फूमियो है। यहीं पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो जापान है इसकी संसद का नाम क्या है, तो यह डाइट है। और याद रखना आपको कि जापान का जो सबसे ऊंचा पर्वत है वो कौन सा है, तो ये माउंट फूजी है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों जापान से जो आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे ऑप्शन फोर। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सी डी एस सी ओ ने भारत में किन दो नई कोविड वैक्सीन को मंजूरी दे दी है? तो यह मंजूरी दी है दोस्तों कोवोवैक्स और कॉर्बेवैक्स को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा उपयुक्त दोनों एक और दो। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि कॉर्बेवैक्स वैक्सीन भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित आरबीडी प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन है जिसे हैदराबाद की कंपनी बायोलॉजिकल ई ने विकसित किया है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं नैनोकण आधारित वैक्सीन कोवोवैक्स का जो विकास है पुणे की company Serum Institute of India ने इसे बनाया है। तो यहाँ पे दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड, दोनों एक और दो। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है यह पाने वाले पहले भारतीय कौन बने थे, तो यह मनीष कुमार बने थे। और यहीं पे याद रखना है आपको कि 100% कोविड नाइन्टीन टीका करने वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है, केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बना है, तो यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह बना है। साथ ही दोस्तों याद रखना है आपको कि हर वयस्कों को कोरोना की दोनों डोज लगाने वाला पहला देश का पहला जिला कौन सा है, तो यह कौन सा जिला बना है दोस्तों, किन्नौर जिला बना है। याद रखना है यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड, उपयुक्त एक और दो दोनों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि सुशीला देवी पुरस्कार 2021 से किस प्रसिद्ध लेखिका को सम्मानित किया गया है? तो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है दोस्तों अनुकृति उपाध्याय को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू। तो अनुकृति उपाध्याय को यह पुरस्कार उनके उपन्यास किंसुगी के लिए इन्हें दिया गया है। तो याद रखना दोस्तों आपको यहाँ पे कि ये जो सुशीला देवी पुरस्कार 2021 है तो लेखिका अनुकृति उपाध्याय को इसे सम्मान से सम्मानित किया है। करेक्ट आंसर हो गया दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन टू। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि पर्यावरण, वन व जलवायु परिवर्तन मंत्रालय में वन महानिदेशक और विशेष सचिव निम्न में से किसे नियुक्त किया है? तो यह नियुक्त किया है चंद्र प्रकाश गोयल जी को। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है चंद्र प्रकाश गोयल, जिन्हें हाल ही में पर्यावरण, वन व जलवायु परिवर्तन मंत्रालय में वन महानिदेशक और विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया है। भारतीय वन सेवा ने चंद्र प्रकाश गोयल को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के वन महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया है। यह दोस्तों उन्नीस सौ छियासी बैच के I F अधिकारी है। गोयल पहले उत्तर प्रदेश के वन विभाग के तहत प्रधान मुख्य वन संरक्षक थे। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन थर्ड, चंद्र प्रकाश गोयल। और अब चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। आपके लिए अगला क्वेश्चन है कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने the turnover wizard saviour of thousand पुस्तक का जो विमोचन है वो किया है। यह दोस्तों पुस्तक किसकी आत्मकथा है? यह आत्मकथा है दोस्तों अरूप राय चौधरी की। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है अरूप राय चौधरी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि the turnover wizard saviour of thousands पुस्तक एनटीपीसी लिमिटेड और एनसीबी लिमिटेड के पूर्व अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक अरूप राय चौधरी की आत्मकथा है। दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है कि इसके जो लेखक है वो अरूप राय चौधरी है और इसका जो विमोचन है वो किसने किया है? तो एम वेंकैया नायडू, जो कि वर्तमान में हमारे देश के उपराष्ट्रपति है। तो करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। और अब दोस्तों बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है दोस्तों आपके लिए कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी महिलाओं की रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है, इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और साथ ही दोस्तों आपको बताना है कि इस महिला की रैंकिंग में कौन कौन से, मतलब जो टॉप थ्री कंट्री है उनके भी नाम आपको बताना है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.